फोर्थाइन यूज नजर हर खबर पर कि जिन इस्थानों में ख़दान खोदी जाती है नुकसान तो उन्हीं का होता है आपने केवल 50% राशी उस छेतर में खर्च करने का नियम बनाया है मेरे ख्याल से और उदार होना चाहिए और इसे बढ़ा कर आप अगर जादा से जादा सीमा तै करनी है तो लोग सभा छेतर की सीमा तै कर दीजिए जहां खनिज है उस लोग सभा छेतर के बाहर इस पैसे का खनिज मद का उपयोग ना हो बैला डिला में खुदे और रायक्मर में प्रयोग हो ये बिलकुल गलत है वहां के दक्षिन बस्तर के रहने वाले आदिवासियों के साथ अन्याय है आपने 50 प्रतिशत किया है इसको शर्ट प्रतिशत कर दीजिए अबर एरिया बढ़ाना है तो या तो जिला कर दीजिए या लोग सभा कर दीजिए पर पूरे प्रगेश में मत रखिए बेला डीला का पैसा राइपूर में लगता है तो हमारे दिल में बहुट टीस पहुंचती मानिया देक्ष महोदा मानिय सदसे की जो चिंता है मैं उससे इस प्रश्ट करना चाहूँगा देक्ष महोदा कि बगल की जिले में कुछी कुछ कम राशी फिर उसके हैं रायपूर में जो एर इस्टीप अपनी बनेगा मैं आपको इस्वास दिलाता हूँ कलेक्सेट में लिप्ट नहीं बनेगा ये मैं आपको इस्वास दिलाता हूँ ये खनी जो प्रभावी छेटर के लोग हैं उन्हीं के जीवन इस तर उठाने में खर्च होगा मैं ये भी कहना चाहूँगा अद्यक्च महुदा है इस पैसे के रासी पहली बात ये है कि जो हिद्गराई हैं उनको चिनित किया जा रहा है अद्यक्च महुदा है निवासीं के अश्कता के अंब्रूप पांच वर्थी वीजन डाक्यमेंटी भी सयार करने का निर्दिश्क महुदा है अद्यक्च महुदा है ये सोशल खूर मुद closet भी किया जाएं गा इस से नियास नितिस संबादि संबादित कायरों के सतक जीवको पारजन, सारजुनिक परवहन, सांस्कृतिक मुल्यों को सरक्षन, ये हम युवा गत्विधियों को बढ़ावा देने के नए सेक्टर सामिल किया गया अध्याक्ष महुद है। इस तरह की और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल 4th High News, साथ ही बैल आइकोन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी हर खबर सबसे पहले पहुच सके आप तक।